बहुत ज़्यादा।
दरअसल पुलिस ही एक ऐसी एजेंसी है जिसका लगभग समाज के हर वर्ग से संबंध होता है और समाज का हर वर्ग को पुलिस की जरूरत होती है और पुलिस के पास वो आते हैं। और जरा भी कहीं जहां अपराध हुआ तो वो पुलिस के पास जाता है और पुलिस, और चूंकि पुलिस आई तो क्राइम रिपोर्टर आ गया। तो कई चीज़ें हमें पुलिस से ही मिलती है, लेकिन वो इतना आसान भी नहीं होता है। हमारे क्राइम रिपोर्टर्स को बेसिकली जैसे किसी की निंदा नहीं है, लेकिन बाकी जो फील्ड है उसमें बहुत आसानी से कई चीज़ें मिल जाती हैं क्योंकि लोगों को दिखाना होता है। लेकिन हम जो रिपोर्टिंग करने जाते हैं उसमें पर्दे के पीछे का दिखाना है, यानी जो सामने वाला शख्स नहीं चाहता है वो हमें निकालना है, तो वहाँ वो तकलीफ होती है। तो हमें सिर्फ बहुत हुआ तो गाली मिलेगी, डंडा मिलेगा, धक्का मिलेगा, और बहुत खुश हो गया तो एक कटिंग चाय।
जितनी जरूरत उनको हमको उनकी होती है उतनी ही जरूरत उनको हम हमारी है। आप आपके पास केस है, शायद आप ना बताएंगे, उसके बारे में बहुत डिस्कस नहीं करना चाहेंगे। जो आपके साथ बगल की सीट में बैठा है वो वहीं आपके बगल से बैठ के हमें सारा टेक्स्ट कर रहा होगा कि जो बंदा बोल रहा है वो झूठ बोल रहा है, पर्दे के पीछे की कहानी कुछ और है। जो दिखता है क्राइम रिपोर्टिंग में वो सच्चाई कभी नहीं होती है। ये इस बिजनेस का सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि आप हमेशा उसके पीछे जाइए।
जैसे फिल्म गर्म करने के लिए आपने हमें यहाँ बुलाया, उसी तरह से वो भी उनके कोई केस को गर्म करने के लिए हमें बुलाते हैं, वो होता है। That's how उनको भी पब्लिसिटी चाहिए होती है। और कोई केस होता है जो काफी सीरियस होता है, जिसमें कि आपको पता होता है कि you don't have a strong case, तब ये मीडिया को दिया जाता है कि बॉस इसे पब्लिसाइज करो, चला थोड़ा चलाओ, ब्रेकिंग चलाओ, उसके बाद फिर सामने वाला आपको सीरियस लेना शुरू कर देगा।
इसी सवाल से एक, आपके जवाब से एक और सवाल है। ज्यादातर कौन रीडरशिप बढ़ाने के लिए अपनी न्यूज को बढ़ा चढ़ाकर पेश करते हैं? एंटरटेनमेंट के न्यूज रिपोर्टर्स या आप लोग? एंटरटेनमेंट। सुन रहे हो आप लोग भाइयों?
देखिए ऐसा है कि देखिए उसका जवाब बहुत है। देखिए हमें जो दिखाना है, अगर हम आप पर एलिगेशन करना चाहते हैं, हम आपके खिलाफ कोई स्टोरी करना चाहते हैं, तो एडिटर का पहला सवाल होगा कि क्या उसके खिलाफ जो शख्स बोल रहा है वो कितना रिलायबल है, और जिसके जहां पर ये मामला है या जिस किसी के पास भी ये मामला है, क्या वो इसको कंफर्म कर रहा है। अगर नहीं कर रहा है तो एक रिजिग्नेशन लिख के जाना, अगर गलत होगी तो घर मत, कल मत आना।
और किसी के खिलाफ नहीं है। मैं चैनल सेवन में था, 2005 की बात है, जेडी तब जिंदा थे और उसके पहले वो चैनल सेवन में थे, फिर एचटी में चले गए। एक टेप उन्होंने चलाया था, एक अच्छे अभिनेता का उसमें आवाज़ थी। उसके बाद टेप चलने के बाद ऐसा हुआ कि हमारी पूरी ऑफिस खाली हो गई। जितने भी रिपोर्टर थे जिनको जो फील्ड कवर करते हैं वो नहीं आए। और फिर उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी।
फेमस स्टूडियो है मेरे ख्याल से बांद्रा में, वहाँ पे कोई नहीं मिला तो मुझे भेजा गया। वहाँ जाने के बाद मेरे साथ जो जो हुआ वहाँ पर, मतलब ढकेलना सब कुछ होना, लेकिन एक भी वहाँ के जितने भी रिपोर्टर थे किसी ने कोई आवाज़ नहीं उठाई, कोई मेरे साथ नहीं आया और मैं अकेला लड़ता रहा। अंत में मुझे फिर अपनी औकात पे आना पड़ा। औकात यानी मैंने कहा कि अब बस, अब यहाँ से मुझे शुरू करना होगा। मैंने ऑफिस से फ़ोन किया और मैंने बताया कि भाई मेरे साथ धक्का मुक्की हो गई, सब कुछ हो गया, अब एक काम कीजिए, आप यहीं से आप मेरा लाइव लीजिए और मैं बताऊंगा किसने मेरे साथ किस तरह की बदतमीजी की, क्या व्यवहार किया। तब जाके मामला उनके वकील तक पहुंचा और फिर वकील ने फ़ोन किया, फिर बाकी लोग भी आए और फिर जाके मामला सुलझा। नहीं तो जाके आतंकवादियों से बहादुरी दिखाओ, मुझे क्यों रोक रहे हो आप? इतने में उस गेट के पास, ओबरा गेट के पास ही बम धमाका हुआ और अगर उन्होंने मुझे नहीं रोका होता तो दो मिनट के बाद मैं वहीं था और शायद आज मैं इस कहानी सुनाने के लिए जिंदा नहीं रहता। तो इस तरह के अनुभव आते रहते हैं। तो पुलिस जितनी खराब दिखती है उतनी भी अच्छी भी है, और चूंकि पुलिस से हमारा हमेशा का वास्ता है, इसलिए मैं चाहता हूं कि पुलिस ऐसी अच्छी बनी रहे, अपने काम करती रहे। बाकी वर्दी के नीचे तो बहुत कुछ चलता है, हर टेबल के नीचे सब कुछ हर जगह चलता है।
Well, thank you आप सब यहाँ आए. Uh, thank you for supporting our film and these are the real life heroes. हम तो सिर्फ स्क्रीन पे पोर्ट्रे करते हैं. एंड उम्मीद करता हूँ जब आप लोग फिल्म देखोगे तो कहीं हमने, हाँ, बॉलीवुड मसाला टच, जैसे आपने कहा कि एग्जैक्टली ऐसा नहीं होता है, लेकिन हमने अपना कमर्शियल थ्रिलिंग एलिमेंट ऐड किया है फिल्म में, but we have kept it, try to keep the character as genuine and as authentic as possible. तो उम्मीद करता हूँ आप सब लोगों को पसंद आएगा। Thank you so much, thank you.
सिर्फ एक चीज कहना चाहूंगा कि बॉलीवुड में जिस तरह एक क्राइम रिपोर्टर को क्रिमिनल बना दिया गया, बहुत पतली लाइन है, बहुत थिन लाइन है, कब कौन बन जाए पता नहीं, लेकिन अभी तक कोई बना नहीं है। और
सैम ग्रोवर बना है फिल्म में।
और आपके रिपोर्टर को बंदूक दे दी गई थी, हमारी बंदूक तो ये कलम ही है। लेकिन एक चीज जो सही लगी मुझे, आपका टाइटल Rush, ये हमारे जीवन में 24 घंटा है, इसलिए आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं आपके पिक्चर को, ये सुपर डुपर हिट हो।
Thank you, thank you, thank you so much, इंशाअल्लाह, थैंक यू.